जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। 2024 के पहले दिन ही सबसे बड़ी खुशखबरी आई।
एक खुशखबरी तो इसरो की ओर से आई थी और अब जो है हिंदी नॉलेज शो चैनल की ओर से वीडियो है, तो ये वर्ल्ड अफेयर के रिलेटेड ही कुछ हो सकता है।
हम्म।
चलिए वीडियो देखते हैं, आशा करते हैं आपको पसंद आएगी और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर से कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज शो में। तो दोस्तों 2024 का पहला दिन ही भारत के लिए खुशियों की भरमार ले आया है। दरअसल आज की जो खबर है ना, इसे आप कह सकते हैं सोने पर सुहागा। लेकिन इस खबर को सुनने के बाद आपको लगेगा कि ये तो भारत के लिए सोना ही सोना है, लेकिन असल में वो सुहागा है, क्योंकि सोना उसके नीचे छुपा हुआ है जिसे भारत चुपचाप अपने पाले में लाने जा रहा है। नहीं समझे? चलिए मैं आपको ये पूरी खबर विस्तार से समझाता हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों को नव वर्ष की ढेरों शुभकामनाएं और मैं दिल की गहराइयों से हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना करता हूं कि इस साल आप सभी लोगों के घरों में सुख शांति आए और अन्न धन के भंडार भरे। और अगर आप में से किसी के भी घर में कोई बीमार है या संकट से जूझ रहा है तो भगवान आपके संकट काटे और सारी बीमारियों को दूर करें और आप इस साल को अपने सबसे बेहतरीन साल के तौर पर इंजॉय कर पाए। इसी के साथ चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये मैप देखिए, ये है ओमान का मैप जो सऊदी अरेबिया और यूएई के साथ साथ यमन के साथ भी अपनी सीमा साझा करता है। और जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक अच्छा खासा बड़ा देश है, पैसे वाला देश है, बहुत अमीर कंट्री है। और इस देश की सबसे खास बात यह है कि सऊदी और यूएई या फिर बाकी के अरब देशों की तरह कभी भी ये अपने पैसे का दिखावा नहीं करते, ये चुपचाप अपने पैसे को दबाकर रखते हैं, उन्हें इन्वेस्ट करते हैं, फालतू की बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें वगैरह ये नहीं बनाते। और इसीलिए इस देश को एक साइलेंट रिच कंट्री के तौर पर भी जाना जाता है। और आपको बता दूं कि इस कंट्री का भारत से बहुत खास नाता है। कैसा नाता? दरअसल इस देश के जो राजा हैं, जो किंग हैं, उनके राज परिवार में एक परंपरा है और ये परंपरा ये है कि जो भी प्रिंस होता है, यानी कि आने वाला जो राजा होता है, उसे भारत में पढ़ाई करनी होती है। अब से पहले जो किंग थे, जो उनकी डेथ हो गई है अब से कुछ ही महीने पहले, उन्होंने भारत में पढ़ाई करी थी और अब इस समय जो ओमान के किंग हैं उन्होंने भी भारत में पढ़ाई करी है और बताया जा रहा है कि आने वाले समय में जो भी प्रिंस होगा वो भी भारत में पढ़ाई करेगा। इसी वजह से इस देश के राज परिवार के साथ भारत के बहुत ही ज़्यादा गहरे संबंध हैं, लेकिन अब जो होने जा रहा है वो इन संबंधों को मजबूत से अटूट बनाने जा रहा है। दरअसल हुआ यह है कि पिछले महीने यानी कि दिसंबर 2023 में ही ओमान के जो इस समय राजा हैं, जो किंग हैं, जिन्हें सुल्तान कहा जाता है, वो भारत के दौरे पर आए थे। इसी दौरे में दोनों देशों के बीच में एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट प्रपोज किया गया, जिस पर दोनों देशों ने बातचीत शुरू करी। और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, खबर आ चुकी है कि दोनों देशों के संबंध इतने शानदार हैं कि इन्होंने कुछ ही हफ्तों के अंदर सारी की सारी एफटीए की जितनी भी डिटेल थी उन्हें फाइनलाइज कर लिया है और दोनों देशों के बीच में इसी महीने यानी कि जनवरी में ही इस एफटीए की सारी कार्रवाई पूरी कर ली जाएगी और उसके बाद इस एफटीए को दोनों देश साइन कर लेंगे। और बताया जा रहा है कि जल्द ही प्राइम मिनिस्टर मोदी ओमान की यात्रा कर सकते हैं, जहां पर दोनों देश ऑफिशियल तौर पर इसे लागू कर देंगे। अब इसका फायदा क्या है? तो सबसे पहले फायदा आप लोगों को मिलेगा, यानी कि आम जनता को। दरअसल ओमान से हम नाइट्रोजन खरीदते हैं जिससे कि यूरिया बनाया जाता है, इसके अलावा फर्टिलाइजर खरीदते हैं, अन्य पेट्रोलियम प्रोडक्ट खरीदते हैं। अब इससे होगा ये कि जब हम ओमान से ये खरीदेंगे तो भारत सरकार ओमान के इन फर्टिलाइजर पर कोई भी टैक्स नहीं लगाएगी, कोई भी एक्स्ट्रा टैरिफ नहीं लगाया जाएगा, जिससे कि जो फर्टिलाइजर्स हैं यानी कि यूरिया आप जो खेतों में खाद इस्तेमाल करते हैं वो बहुत ज़्यादा सस्ता हो जाएगा, जिससे कि आम जनता खास करके किसानों को राहत मिलेगी। इसके अलावा जो पेट्रोलियम गैस है, हर साल ओमान से हम करीबन एक बिलियन डॉलर यानी कि लगभग आठ हज़ार करोड़ रुपए की कीमत की खरीदते हैं, उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगेगा। इसके अलावा क्रूड पेट्रोलियम हम खरीदते हैं जो हर साल करीबन तीन बिलियन डॉलर का होता है, यानी लगभग लगभग बीस हज़ार करोड़ का, उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगेगा, वो भी सस्ता मिलेगा और आम जनता को उसका डायरेक्ट बेनिफिट मिलेगा। और डेफिनेटली इससे ओमान की सरकार को भी फायदा होगा, क्योंकि ओमान के जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट हैं, जो फर्टिलाइजर हैं, जो नाइट्रोजन हैं, जब वो भारतीय मार्केट में आएगा तो बाकी देशों के मुकाबले वो सस्ता होगा, क्योंकि उस पर कोई टैक्स नहीं होगा, इसीलिए वो भारत में और ज़्यादा बिकेगा, ओमान की सरकार को और ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होगा। ये हो गया फ़ायदा। अब बात करते हैं भारतीय प्रोडक्ट की। देखिए, ओमान एक ऐसा देश है जहां पर ज़्यादातर आपको रेगिस्तानी मिलेगा, खाने पीने की ज़्यादातर चीज़ें वहां पर नहीं उगाई जाती, खजूर वगैरह होते हैं, थोड़ी बहुत ही और फसलें होती हैं, लेकिन ज़्यादातर ये देश अपनी ज़रूरत का खाने पीने की चीज़ें इंपोर्ट करता है, यानी कि दूसरे देशों से ख़रीदता है। क्योंकि भारत भी एक बड़ा एक्सपोर्टर है अरब देशों में खाने पीने की चीज़ों का, ऐसे में ये लोग अब भारत से ये सामान खरीदेंगे और क्योंकि ये भारतीय सामानों पर कोई भी इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाएंगे, कोई भी एक्स्ट्रा टैक्स नहीं लगाएंगे, इसीलिए वो चीन के खाने या फिर यूरोपियन कंपनियों के खानों के मुकाबले काफ़ी सस्ता पड़ेगा, जिससे कि भारतीय प्रोडक्ट की मांग पूरे ओमान में बढ़ेगी। हालांकि आप कहोगे कि यार इन अरब देशों में तो छोटी पॉपुलेशन होती है, क्या फ़र्क पड़ जाएगा, थोड़ा बहुत हमारी कंपनियों की सेल हो जाएगी। तो देखिए फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ओमान में कोई कम पॉपुलेशन नहीं है। जो यहाँ के नेटिव लोग हैं, यानी कि यहाँ पर रहने वाले लोग हैं, उनकी संख्या 45 लाख से ज़्यादा है। और उससे भी बड़ी बात, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भारी मात्रा में माइग्रेंट वर्कर रहते हैं। उदाहरण के लिए कम से कम तीन लाख तो सिर्फ भारतीय वर्कर यहाँ पर रहते हैं जो सामान खरीद कर खाते हैं। इसके अलावा फिलीपींस के लोग, चाइनीज़ लोग, पाकिस्तानी लोग, तमाम देशों के लोग यहाँ पर काम करने आते हैं, जिनकी संख्या कई लाख में है। यानी कि ओवरऑल पॉपुलेशन देखें तो एक बड़ी जनसंख्या यहाँ पर रहती है और इसीलिए भारत के लिए एक अच्छा खासा मार्केट है और अमीर मार्केट है। सबसे बड़ी बात, मार्केट बड़ा हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, मार्केट कितना पैसे वाला है उससे फ़र्क पड़ता है। और इसीलिए भारत ये एफटीए करके मोटा मुनाफा कमाना चाहता है और इस पूरे मार्केट को कैप्चर करना चाहता है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम खाने पीने की चीज़ें एक्सपोर्ट करेंगे, दरअसल इसके अलावा हमारी प्लानिंग है इंजीनियर गुड्स की, हैवी मशीनरी, स्टील और अन्य प्रकार के ऐसे कंस्ट्रक्शन के मशीनरी जिनका इस्तेमाल ओमान में होता है वो भी एक्सपोर्ट करेंगे हम, जिनसे हम मोटा मुनाफा कमा सकेंगे, क्योंकि ये सस्ते पड़ेंगे एफटीए की वजह से। अब आप कहोगे कि यार ये तो बहुत अच्छी डील है, दोनों देशों का फ़ायदा है, ये तो एक तरीके से सोना हो गया, लेकिन नहीं, ये तो सोने पर सुहागा है। इस फायदे को आप एक तरफ रख दीजिए, जो असली चीज़ है वो मैं अब आपको बताऊंगा। दरअसल भारत इस एफटीए को इसलिए नहीं करना चाहता कि हमें एक शानदार मार्केट मिलेगा, हमें मोटा पैसा कमाने का मौका मिलेगा, नहीं। दरअसल भारत ओमान के साथ एक अटूट रिश्ता कायम करना चाहता है और ओमान को पूरी तरीके से अपने ऊपर निर्भर बनाना चाहता है। क्यों? क्योंकि ओमान की जो स्ट्रेटजिक लोकेशन है ना, वो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। और उदाहरण के लिए स्क्रीन पर आप देखिए, ये है ओमान, यहाँ पर ओमान की राजधानी है मस्कट। यहाँ से ईरान की दूरी बहुत ही ज़्यादा कम है और इसके बीच में है गल्फ ऑफ ओमान। और ये पूरा इलाका जो है ये पूरे वर्ल्ड के लिए सुपर क्रिटिकल है। क्यों? क्योंकि पूरी दुनिया का करीबन 40% कच्चा तेल यहीं से होकर गुजरता है। ईरान जो अपना सारा तेल बेचता है यहीं से जाता है, यूएई अपना जितना भी तेल बेचता है यहीं से जाता है, इराक अपना जितना भी टोटल तेल बेचता है यहीं से जाता है, कुवैत और कतर अपनी जितनी भी गैस बेचते हैं यहीं से जाती है, सऊदी का भी करीबन 30 से लेकर 35 फीसद तेल इसी गल्फ से होकर गुजरता है। इसलिए ओमान की लोकेशन अति महत्वपूर्ण है। इतना ही नहीं, आप थोड़ा और दूर नजर डालिए, ये रहा ग्वादर पाकिस्तान का। आप खुद सोचिए कि ये कितना ज़्यादा नज़दीक है ओमान से और इसके मुकाबले भारत से कितना दूर पड़ता है ग्वादर। ऐसे में आप खुद सोचिए कि इस स्ट्रेटजिक लोकेशन पर अगर भारत एक सैन्य बेस बना देता है, ऑलरेडी वहां पर हमारी मिलिट्री की प्रेजेंस है, लेकिन मैं बात कर रहा हूं एक फुल फ्लेज्ड मिलिट्री बेस की, जैसे कि अमेरिका ने जापान में बना रखा है, कतर में बना रखा है, सऊदी में बना रखा है, ऐसा ही मिलिट्री बेस अगर हम ओमान पे बना देना तो ऐसे में हम पूरी दुनिया की एक बड़ी ऑयल सप्लाई को कंट्रोल कर सकते हैं, ग्वादर को सीधे काउंटर कर सकते हैं और एक तरीके से पूरे अरब वर्ल्ड का दरवाजा हमारे हाथों में होगा। जब मर्जी होंगी खोलेंगे, जब मर्जी होंगी बंद कर देंगे। इसलिए भारत ओमान के साथ क्लोजेस्ट संबंधों को एक ऐसे अटूट धागे में बांधना चाहता है जो कभी टूटे ना। और ये होगा एफटीए का रास्ता, क्योंकि हम व्यापार के मामले में ओमान को अपने ऊपर इतना निर्भर बना देंगे कि कोई और देश ओमान पर प्रभाव नहीं डाल पाएगा। और यही भारत इस एफटीए के तहत करने जा रहा है। इसीलिए वीडियो की शुरुआत में मैंने आपसे कहा था कि जब आप शुरू में देखोगे पैसे को देखकर, मुनाफे को देखकर, तो आप इस डील को सोना कहोगे, लेकिन ये असल में सुहागा है, क्योंकि सोना तो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। लेकिन ओवरऑल देखें तो ये डील सोने पर सुहागा है। हालांकि इस पर आपका क्या मानना है comment करके बताइएगा। Thank you very much for watching.
Thank you दोस्तों, वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। न्यूज़ तो बहुत ही बढ़िया थी भाई, और इस डील से बहुत बड़ा फायदा होगा, खास करके हमारे फार्मिंग के लिए, ठीक है।
हाँ। हम्म।
हम जो यूरिया यूज़ करते हैं ना, फार्मर जो हमारे यूरिया नाइट्रो, और ये यूरिया तो सभी चीज़ों में यूज़ होता है फार्मिंग में, ऑलमोस्ट चीज़ों में।
हाँ, यूरिया नाइट्रोजन मतलब।
कई सारी ऐसी ऐसी चीज़ होती है जहाँ पे नहीं किया जाता, खास करके सब्जी में कम किया जाता है, बाकी बहुत सारी चीज़ों में यूरिया का यूज़ किया ही जाता है। तो अब जो प्राइस है ना वो बहुत ज़्यादा प्राइस है, जिसमें फार्मर को तो भाई दिक्कत आती है उस इसी प्राइस में, लेकिन ये डील हो जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है, सस्ता रहेगा तो।
हाँ। हम्म।
और दूसरी बात है कि उसके ओमान के साथ रिलेशनशिप और स्ट्रोंग हो जाए, ओमान भारत के ऊपर डिपेंड हो जाए, तो उससे आपने वो देखा ना ग्वादर पोर्ट वाला जो पाकिस्तान में है,
हाँ, और अगर हमारा सैन्य बेस वहां पर बन जाए तो बहुत ही अच्छा है।
बिल्कुल सैन्य बेस ऑलरेडी है, लेकिन हम उसको और बड़ा कर सकते हैं ऑलरेडी, क्योंकि ओमान ओमान जो है वहां पे तो अभी भी राजाशाही है, ठीक है, और उसके जो प्रिंस ऑलमोस्ट प्रिंस जो है वो इंडिया में ही पढ़े लिखे हैं भाई।
हाँ हाँ, छोटा है मतलब अभी। हम्म। हाँ, वो तो मुझे मतलब अ, मतलब अजीब लगा कि वो इंडिया में <laughs> नहीं, इंडिया में पढ़ने आते हैं, मतलब बहुत अच्छा है।
अजीब का तेरे को नहीं था पता क्या? <laughs> नहीं, ओमान के साथ, ओमान सऊदी के साथ हमारा जो रिलेशन है वो पहले से ही है, कभी उसके साथ रिलेशन खराब नहीं हुआ है, दोनों देश के साथ कभी नहीं हुआ है रिलेशन खराब।
हम्म।
हालांकि बीच में पाकिस्तान टांग बहुत अड़ा रहा था पहले, और फिर भी उन लोगों ने भाई ये ये तीनों तीन जो कंट्री है ना, ईरान, ओमान एंड सऊदी, ठीक है, एक इराक को I think छोड़ के तीन जो कंट्री है वो कंट्री सिर्फ और सिर्फ उन्हीं उनके नागरिक जो है ना उनका ही सोचता है।
हाँ। सऊदी, यूएई। हम्म।
पाकिस्तान जैसा नहीं जिसको सभी मुस्लिम कंट्री है उसका किंग बनना, वैसा वाला नहीं है भाई।
हाँ।
ये लोग उसका सोचते हैं उसके नागरिकों का, क्योंकि हाँ ओमान में आबादी की मात्रा कम है, ठीक है, करीबन पैंतालीस या पचास लाख है।
हम्म।
वहाँ के नेटिव जो लोग जो है उसकी। बाकी आबादी थोड़ी है, तीन पाँच छः लाख दस लाख जितनी जो लोग बाहर से वहाँ पे काम करने के लिए आते हैं रोजगार के लिए। तो ओमान एक शांतिप्रिय देश है। ईरान, ये लोग क्या है कि उन उन इन इन तीनों कंट्री के पास पैसा बहुत है दोस्तों, बिल्कुल, और शांति है।
हाँ वो राजा सा ही है वहां पर अभी भी।
पहली बात तो वहाँ पे शांति है।
हम्म।
शांति इसलिए कि ये लोग है ना, कभी ये ये पाकिस्तान की तरह नहीं, जैसे ये लोग बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, जिहाद करना वगैरह, ये लोग वो वो नहीं करते।
हम्म। नहीं ऐसे तो हमने नहीं सुना वहां से फिर।
उन लोगों को कभी नहीं सुने, कभी आप सुनोगे भी नहीं, ठीक है। हाँ, ईरान के पास थोड़ा, ईरान की साइड से थोड़ा दिखने को मिलता है, बाकी ये सऊदी एंड ओमान से तो नहीं,
हाँ सऊदी ओमान यूएई वहां से कभी हमने नहीं सुना ऐसा।
वहाँ वहाँ से नहीं। तो बाकी वीडियो बहुत ही हमें पसंद आई और न्यूज़ भी बहुत बढ़िया थी, उससे दोनों देश को फायदा, हाँ दोनों देश को फायदा होगा, ये हम वीडियो देखने के बाद पता चला।
हम्म। हाँ रियली सोने पे सुहागा था। <laughs> हाँ।
आपको आपकी राय क्या है दोस्तों, comment में लिखकर जरूर बता दीजिएगा। आशा करते हैं आपको भी ये न्यूज़ पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक, शेयर और comment जरूर से कर दीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिलहाल हम आपसे विदाई लेते हैं, मिलते हैं और एक नए वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद जय भारत।